आस्ट्रेलिया टीम के सलामी बल्लिबाज एरोन फ्रिंच ने भारत के खिलाफ तीसरे एक दिवसी मुकाबले में शांदार शतक लगा कर बेहतरीन वापसी की हलकि उनका ये शकत टीम को जीत नहीं दिला सका और भारती टीम ने निर्धारित लक्ष को आसानी से हासिल कर लिया भारती टीम ने अभी तक तीनो एक दिवसी मुकाबलों में उस्ट्रोईले को हरा है इसलिए फिंच ने भारती एक रुके टीम की काफी तारीफ की है उन्होंने कहा कि भारती टीम इस बात को परदर्शित कर रही है कि इस समय वो दुनिया की बहतरीन टीम है फिंच ने एक वेबसाइट को दिये इंटिवी में कहा आपको बहतर परदर्शित करने की जरूरत होती है लेकिन मुझे लगता है कि जब आपको मैच चीतने का मौका मिले तो ये सुनिश्ट करें कि उस मौके को जाने ना दे फिंच ने ये भी कहा कि दोनों टीमों के बीच इस वक काफी अंतर है और अपने खेल से भारतिय टीम इसे प्रदर्शित कर रही है भारतिय टीम टीम जीरो से आगे है और विश्ट की नमबर एक टीम है फिंच का मानना है कि लगातार हार की वज़े से आस्ट्रेलिया एक खिलाडियों को वो आत्म विश्वास नहीं मिल पा रहा है आपको बता दें कि भारत और अस्ट्रेलिया के बीच ट्रेंग्पिला का चौथा मैच गुरुवार को बैंगलूरू में खिला जाएगा NMF News Report